Hello friends, welcome back my channel Mister Nutrition and Fitness. तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा प्रोटीन के ऐसे सोर्स जो वेजिटेरियन के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग का ऐसा मानना है कि जो वेजिटेरियन होते हैं उनमें प्रोटीन की बहुत डेफिशिएंसी होती है, क्योंकि वो ना तो एग खा सकते हैं, ना ही चिकन खा सकते हैं, ना ही फिश खा सकते हैं। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है, वेजिटेरियन डाइट में भी बहुत सारे ऐसे प्रोटीन के सोर्स हैं जो आप डेली यूज़ कर सकते हैं, बस आपको उसके बारे में थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। तो गाइस आज मैं आपको प्रोटीन के ऐसे सोर्स बताऊंगा जो कि वेजिटेरियन के लिए हैं। गलिए साइज, तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस इस वीडियो का पहला प्रोटीन सोर्स है पनीर। जी पनीर गाइस एक ऐसा प्रोटीन सोर्स है वेजिटेरियन के लिए जिसमें आपको पूरे के पूरे अमीनो एसिड मिलते हैं जो कि एक एग, चिकन और फिश या वे प्रोटीन में शामिल होते हैं। और गाइस आपको सौ ग्राम प्रोटीन में अठारह से सौ ग्राम पनीर में आपको अठारह से बीस ग्राम प्रोटीन मिलता है जो कि तीन होल एग के बराबर है। मतलब कि या तो आप तीन होल एग खा सकते हो या आप सौ ग्राम पनीर खा सकते हो, दोनों में एक ही मात्रा में प्रोटीन मिलता है। और इसके साथ ही आपको इसमें गुड अमाउंट ऑफ फैट भी मिलती है। मतलब कि जो लोग दुबले पतले हैं या जिनका बॉडी स्ट्रक्चर बिल्कुल वीक है उनके लिए पनीर बहुत ही अच्छा प्रोटीन सोर्स है। तो गाइस आपको डेली कम से कम सौ से दो सौ ग्राम प्रोटीन जरूर खाना चाहिए। सेकंड नंबर पर जिस फूड आइटम को मैंने रखा है वो है टोफू। टोफू भी एक पनीर जैसा ही होता है जो कि सोया मिल्क से तैयार होता है, इसलिए वेजिटेरियन के लिए ये बहुत ही अच्छा सोर्स है अपनी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। सौ ग्राम टोफू में आपको साढ़े सोलह ग्राम प्रोटीन मिलता है और साथ में नौ ग्राम फैट मिलती है। टोफू में भी वो सारे के सारे आठ amino acid, essential amino acid पाए जाते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारी बॉडी खुद तैयार नहीं करती, इसलिए इसमें वो सारे के सारे अमीनो एसिड पाए जाते हैं जो कि बॉडी बिल्डिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। साथ ही साथ इसमें जो फैट पाई जाती है वो पॉली अनसैचुरेटेड फैट और ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं जो कि हमारी हार्ट हेल्थ और ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो इसलिए गाइस आपको डेली अपनी डाइट में टोफू का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये आपको किसी भी सब्जी वाले के दुकान से मिल सकता है। थर्ड नंबर पर जिस आइटम को मैंने रखा है वो है वे प्रोटीन। वे प्रोटीन के बारे में आप सब जानते होंगे, सबसे बेस्ट सोर्स है वेजिटेरियन के लिए प्रोटीन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए, क्योंकि एक तो इसमें सभी के सभी एसेंशियल और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड मिल जाते हैं जिसकी हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, और ये हमारी बॉडी में सबसे जल्दी ऑब्जर्व भी होता है।
एक स्कूप वे प्रोटीन में आपको चौबीस से सत्ताईस ग्राम प्रोटीन मिल जाता है। और साथ ही साथ जिनका लाइफस्टाइल बहुत बिजी है उनके लिए भी ये बेस्ट सोर्स है प्रोटीन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए, क्योंकि आपको ओनली एक स्कूप वाटर या मिल्क में मिलाकर पीना है, जिससे आपका चौबीस से सत्ताईस ग्राम की रिक्वायरमेंट प्रोटीन की आपकी पूरी हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि बहुत लोगों का ये मिथ है कि वे प्रोटीन सिर्फ वही लोग ले सकते हैं जो डेली एक्सरसाइज करते हैं या वर्कआउट करते हैं, या इसे बस एथलीट ही ले सकते हैं। तो गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो वे प्रोटीन हर एक मेल या फीमेल, यंगेस्ट या ओल्डेस्ट, कोई भी इसे कंज्यूम कर सकता है। Fourth food is soya chunks. Soya chunks vegetarian के लिए बहुत ही ज़्यादा प्लस पॉइंट है अपनी डेली प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, क्योंकि सौ ग्राम सोया चंक्स में अराउंड पचास ग्राम प्रोटीन होता है। सो, मैं आपको यहाँ एक बात बताना चाहता हूँ कि जो लोग अपनी डेली प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करना चाहते हैं सो वो डेली सोया चंक्स खा सकते हैं। Soya chunks are the best source of protein. But लेकिन जो लोग मसल बिल्डिंग करते हैं या वेट ट्रेनिंग करते हैं उनको अपनी डाइट में सोया चंक्स की अमाउंट को थोड़ा कम रखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें वो सारे अमीनो एसिड नहीं होते जो कि एक पनीर, चिकन या एग या वे प्रोटीन में पाए जाते हैं। इससे आपको थोड़ी दिक्कत होगी अपने मसल बिल्ड करने के लिए। Soya chunks are the best source of protein for protein deficiency, but लेकिन अगर आप बॉडी बिल्डिंग में हैं या वेट ट्रेनिंग करते हैं उसमें आपको इसे थोड़ा अवॉइड करना पड़ेगा। आपको minimum amount of soya chunks लेनी पड़ेगी, क्योंकि इससे आपका पूरा अट्रैक्शन आपकी मसल को नहीं लगेगा, पूरा प्रोटीन, पूरे अमीनो एसिड आपकी मसल को नहीं मिलेंगे। सो, दूसरी बात यह है कि आपको जो मार्केट में खुली सोया चंक्स मिलती है आपको उसे अवॉइड करना है, क्योंकि उसमें भी मैदा मिक्स होता है जो कि आपकी बॉडी के लिए अच्छा नहीं है, जिससे आपका आपकी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी। इसलिए आपको जो मार्केट में डिब्बा पैक प्रोटीन सोर्स आते हैं, सोया चंक्स आते हैं, जिसमें इंग्रेडिएंट्स में लिखा होता है कि ये ओनली सोया चंक्स ही है, सो आपको वो कंज्यूम करने हैं। पांचवें नंबर पर जिस फूड आइटम को मैंने रखा है वो है पीनट बटर। आपको एक चम्मच पीनट बटर में अराउंड चार ग्राम प्रोटीन और नौ ग्राम हेल्थी फैट मिलता है। मैं पीनट बटर की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि अगर अगर आपका शेड्यूल, आपका लाइफस्टाइल बहुत बिजी है तो आप इसे कहीं भी कैरी कर कर लेकर जा सकते हो। आप इसे किसी भी तरह से खा सकते हो, जैसे आप इसे ब्राउन ब्रेड में लगाकर खा सकते हो, या अगर आप कोई शेक बना रहे हो उसमें आप एक या दो स्कूप पीनट बटर के डालकर ले सकते हो। और दूसरा, इसमें जो फैट होती है वो हेल्थी फैट होती है, जिसमें भरपूर मात्रा में अनसैचुरेटेड फैटी फैटी एसिड पाया जाता है, जो कि आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही बेस्ट सोर्स है।
और दूसरा, आप इसे किसी भी सिचुएशन में ले सकते हो। जगह अगर अगर आपका गोल वेट गेन करना है या आपका गोल वेट लॉस करना है, या आप एक्सरसाइज करते हो, बस मसल बिल्डिंग करते हो, वेट ट्रेनिंग करते हो, आप किसी भी सिचुएशन में इसे ले सकते हो। आपको लेना भी बहुत ज़रूरी है। और दूसरा, आप कोई भी नट्स इसके साथ ले सकते हो, जैसे आलमंड ले सकते हो, कैशव्स ले सकते हो, वॉलनट्स ले सकते हो, पिस्ता ले सकते हो, क्योंकि आपको इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और हेल्थी फैट मिलता है, जो कि आप किसी भी सिचुएशन में बॉडी बिल्डिंग, वेट ट्रेनिंग, अपने लाइफस्टाइल, अपने वर्कआउट, किसी भी सिचुएशन में आप पीनट बटर को ले सकते हो। और दूसरी बात यह कि ये एक चीपेस्ट अमाउंट ऑफ प्रोटीन आपको मिलता है। सो गाइस, vegetarian के लिए बहुत सारे प्रोटीन के फूड आइटम होते हैं। अगर आप भी वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हो और आपको लगता है कि आपको प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो रही है, तो आप इन सब फूड का इस्तेमाल कर सकते हो। और भी बहुत सारे प्रोटीन के सोर्स, प्रोटीन की फूड आइटम आते हैं जिनके बारे में आपको नॉलेज नहीं है, इसलिए आप गूगल में सर्च सर्च कर सकते हो कि high protein food in vegetarian, तो बहुत सारे फूड आपके सामने खुलकर आ जाएंगे जिसे आप नॉर्मली कंज्यूम कर सकते हो। सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको ऐसी और हेल्पफुल वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और वीडियो को शेयर ज़रूर करा करें, जिससे आप जैसे आप जैसे लोगों की और भी मदद हो सके और आप जैसे और लोगों का भी ये वीडियो पहुंच सके। So thank you.